देश की पहली semi high speed train Vande Bharat express को लेकर एक गुड न्यूज सामने आई है, क्योंकि वाराणसी नई दिल्ली वंदे भारत एक्सप्रेस में 20 मार्च से एक बड़ा बदलाव होने जा रहा है और जिसके बाद इस ट्रेन में सफ़र करने वाले यात्रियों की परेशानियाँ काफ़ी हद तक कम हो जाएंगी। तो आगे वीडियो में जानेंगे इस अपडेट के बारे में, लेकिन इससे पहले सब्सक्राइब बटन को प्रेस कर दीजिए, जिससे आपको रेलवे से जुड़ी तमाम अपडेट टाइम टू टाइम मिलती रहें। दोस्तों, बनारस से नई दिल्ली जाने वाले रेल यात्रियों के लिए खुशखबरी है, क्योंकि इस रूट पर चलने वाली भारत की पहली सेमी हाई स्पीड ट्रेन अब हफ्ते में पाँच दिन की जगह छः दिन चलाई जाएगी और ये बदलाव परसों यानी 20 मार्च से देखने को मिलेगा। Train number double two four three five three six New Delhi Varanasi Vande Bharat express, जो अब तक वीक में सोमवार और गुरुवार को बंद रहती थी, यात्रियों की लगातार मांग को देखते हुए रेलवे बोर्ड ने इसको बाकी नौ वंदे भारत ट्रेनों की तरह सप्ताह में छः दिन चलाने का फैसला किया है। यानी अब नई दिल्ली वाराणसी वंदे भारत सोमवार को भी चलेगी, लेकिन एक दिन गुरुवार को मेंटेनेंस के चलते अपनी सेवाएं नहीं देगी। अगर इसके नई दिल्ली रेलवे स्टेशन से चलने के टाइम की बात करें तो ये ट्रेन रविवार, सोमवार, मंगलवार, बुधवार, शुक्रवार और शनिवार को सुबह छः बजे खुलती है, जो दस बजकर आठ मिनट पर कानपुर सेंट्रल आकर दोपहर बारह बजकर आठ मिनट पर प्रयागराज जंक्शन और दोपहर दो बजे वाराणसी जंक्शन पहुंचेगी। वहीं वाराणसी जंक्शन से ये ट्रेन वीक में रविवार, सोमवार, मंगलवार, बुधवार, शुक्रवार और शनिवार को दोपहर तीन बजे डिपार्चर करके शाम चार बजकर पैंतीस मिनट पर प्रयागराज जंक्शन, शाम छः बजकर तीस मिनट पर कानपुर सेंट्रल और रात ग्यारह बजे न्यू दिल्ली रेलवे स्टेशन पहुंचेगी। नई दिल्ली वाराणसी वंदे भारत एक्सप्रेस टोटल सात सौ अट्ठावन किलोमीटर का डिस्टेंस आठ घंटे में पूरा करती है।